हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपका आज के वीडियो में आज के वीडियो में हम बारा जोतिरलिंगों के दर्शन करेंगे हम जानेंगे कि ये बारा जोतिरलिंग भारत में किस किस जगह पर स्थित है और साथ हम इन जोतिरलिंगों से जोड़ी पौरानिक कथाओं के बारे में भी जानेंगे और वीडियो के एंड में हम कुछ आरतियां भी देखेंगे जो कि इन जोतिरलिंगों पे होती है जैसे कि बाबा महाकाल की भसमार्ती और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इससे सब्सक्राइब भी करें चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो से सोमनाथ जोतिरलिंग गुजराथ सोमनाथ जोतिरलिंग बारा जोतिरलिंगों में से पहला जोतिरलिंग है और ये गुजराथ के सौराश्टर में स्थित है इस जोतिरलिंग का संबन स्वयम चंदरदेव से है तभी इसका नाम सोमनाथ है इसके पीछे की पौरानिक कथा कुछ इस तरह से है चंदरदेव की शादी दक्ष की 27 बीटियों के साथ हुई थी इन 27 रानियों में से चंदरदेव लोहिनी नामक रानी का ज़ादा ध्यान रखते थे और बाकी रानियों पे ध्यान नहीं देते थे इस पर क्रोधित होकर के दक्ष ने चंदरदेव को श्राप दिया कि चंदरदेव की रोशनी का तेज कम होता जाएगा इस श्राप से बचने के लिए चंदरदेव ने भगवान शिव की अराधना करी और इस पर प्रसन हो करके भगवान शिव ने चंदरदेव को इस श्राप से मुक्त किया पौरानिक कथाओं के अनुसार माना जाता है कि चंदरदेव ने ये मंदिर सोने का बनवाया था उसके बाद रावन ने इस मंदिर को चांदी का बनवाया और फिर श्री कृष्ट ने इस मंदिर को चंदन का बनवाया इतिहास के अनुसार माना जाता है कि अलग-अलग युद्धों की वज़े से सोमनात मंदिर सत्रा बार तूटा है और इसका पुनहर निर्मान हुआ है आज जो हम सोमनात मंदिर देख रहे हैं उसका निर्मान श्री वल्लब भाई पटेल ने करवाया था और ये हैं सोमनात जोतिरलिंग के आरती के दर्शेन मलिका अरजुन जोतिरलिंग श्री सेलम मलिका अरजुन जोतिरलिंग आंध्रप्रदेश में स्री सेलम नाम की जगे में कृष्णा नदी के तटपर्स्तित है इसकी पौरानिक कथा कुछ इस तरह है जब भगवान गनेश और भगवान कार्थिके की शादी की बात चल रही थी तब प्रश्न ये उठा कि किसकी शादी पहले होगी इसका निरने करने के लिए भगवान शिव ने दोनों को विश्व का चक्कर लगा करके आने को कहा इस पर भगवान कार्थिके अपना वाहान ले करके निकल गए लेकिन गनेशी ने चतुराई दिखाई और भगवान शेव और पार्वती के ही साथ चक्कर लगा लिए जब भगवान कार्थिके वापिस लोटे तो उन्हें लगा कि उनके साथ ज़ल हुआ है और वो रूट करके कैलाश छोड़ करके क्राउंजा परवत पर जाकर रहने लगे माता पार्वती के कई बार समझाने पर भी उन्होंने अपना हट नहीं छोड़ा और वो कैलाश वापिस नहीं आए तब भगवान शेव और माता पारवती स्वयम ही कैलाज छोड़ करके श्री सेलम में आकरके रहने लगे और इस तरह से ये प्रसिद हुआ मलिक अर्जुन जोतिरलिंग के नाम से महा कालेश्वर जोतिरलिंग उज्जेन महाकालेश्वर जोतिरलिंग उज्जैन में शिप्रा नदी के सटपर स्थित है माना जाता है कि महाकालेश्वर जोतिरलिंग स्वेम भू है यानि कि वो खुद से यहां उत्पन हुआ है महाकाल जोतिरलिंग की विशेष्टा ये है कि ये एक मात्र दक्षिन मुखी जोतिरलिंग है यहां पर हर रोज सुभा चार बजे भस मारती होती है जो की पूरे विश्व में प्रसित है उज्जैन के लोग महाकाल को इस नगरी का राजा मानते हैं और ये है महाकाल बाबा की आरती के दर्शेन ओम कारेशर जोतिरलिंग मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश में महाकाल बाबा के अलावा ओम कारेशर जोतिरलिंग भी है ये जोतिरलिंग इन दौर के पास खांडवा डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा नदी के दटपर स्थित है ये जोतिरलिंग जिस पहाड पर है वो पहाड नर्मदा नदी के बीच एक द्वीब है इस पहाड के चारों ओर नर्मदा नदी भहती है और इस वज़े से ये पहाड ओम के आकार में है और तभी इस जोतिरलिंग को ओम कारेश्वर के नाम से जाना जाता है पूरे भारत में यही सिर्फ एक ऐसा मंदिर है जहाँ पर जोतिरलेंग और शक्ति पीट दोनों एक साथ है बाबा बैधिनात को लेकर के कई सारी पौरानिक कथा हैं और उनमें एक कथा ये भी है कि यही वो जगह है जहाँ पर रावण ने भगवान शिफ को प्रसंद करने के लिए अपने दस सिरों का बलिदान दिया था भगवान शंकर ने प्रसंद हो करके रावण को दर्शन दिये और रावण का इलाज किया तभी इस धाम को वैधिनात के नाम से चाना जाता है क्योंकि भगवान शंकर ने वैधि की तरे रावण को ठीक किया भीमा शंकर जोतिरलिंग महराश्ट्र में पूने के पास सहियादरी हिल्ज पर है यहां से भीमा नदी उत्पन होती है इसकी पौराने कथा कुछ इस तरह से है त्रिपुरा सुर नामकराक्षचेस इस जगह पर काफी उत्पात मचा रहा था उसको खतम करने के लिए भगवान शिफ खुद यहाँ पर आये और उससे युद्ध किया और उसको खतम किया युद्ध के बाद भगवान शिफ काफी ठक गए थे और यहाँ पर बैठ करके उन्होंने आराम किया और माना जाता है कि भीमा नदी उनके पसीने से निकलने वाले जलसे उत्पन हुई इसके बाद वहाँ के लोगों ने भगवान शिफ से प्रातना करी कि वो यहीं पर ही बस जाए तो भगवान शिफ प्रसन होकर के यहाँ पर हमेशा के लिए भीमा शंकर जोतिरलिंग के रूप में स्थापित हो गए रामेश्वर जोतिरलिंग तमिलनाडू रामेश्वर जोतिरलिंग तमिलनाडू में रामनाथ नाम की जगह पर है ये बारा जोतिरलिंगों में से एक जोतिरलिंग तो है ही साथ ही साथ ये हिंदू धर्म के अनुसार चार धामों में से एक धाम भी है रामेश्वर जोतिरलिंग की स्थापना स्वयम शिरी राम ने करी थी लंका तक जाने के लिए समुद्र पार करने से पहले श्री राम ने स्वेम इस शिवलिंग की स्थापना करी थी तभी इसको रामेश्वर नाम से जाना जाता है नागेश्वर जोतिरलिंग गुजराद गुजराद में सोमनात बाबा के अलावा नागेश्वर जोतिरलिंग भी है ये जोतिरलिंग गुजराद में द्वारका के पास दारुकावना नामक जंगल में स्थित है ये जोतिरलिंग बाबा शंकर के नागों के रूप को दर्शाता है शिफ पुरान के अनुसार इसकी एक कथा भी है माना जाता है कि यहाँ पर एक राक्षस का जोड़ा रहता था जिसका नाम था दारुका और दारुकी दारुकी माता पार्वती की भक्त थी और उसे माता पार्वती से वर्दान भी मिला हुआ था लेकिन दारुका वो यहां पे काफी उतबात मचाने लगा और यहां के लोगों को परेशान करने लगा उसने सुप्रिया नामक एक शिव भक्त को कई अन्य लोगों के साथ बंधी बना लिया इस पर सब लोगों ने शिव चाप शुरू कर दिया और तब शिव ने उनकी रक्षा के लिए यहां पर जोतिरलिंग का रूप लिया तब से यहां पर भगवान शिव नागेश्वर जोतिरलिंग के रूप में विराजमान है विश्विनाद जोतिरलिंग बनारस उत्तर प्रदेश के बनारस शहर में विश्विनाद जोतिरलिंग है बनारस जिसे की दुन्या की सबसे पुरानी नगरी भी माना जाता है यहीं पर काशी विश्विनाद जी का मंदिर है काशी सभी धार्मिक स्थलों में सबसे जादा महत्व रखता है ये नगरी गंगा नदी के तट पर बसी हुई है काशी विश्वनात जी के दर्शन आदी शंकरचारी जी जैसे कई रिशी मुन्यों ने करे हुए है इस थान के बारे में मानेता है कि अगर प्रले भी आएगी तो काशी विश्वनात बचा रहेगा माना जाता है कि इसकी रक्षा के लिए शिव जी इसे अपने त्रिशूल पे उठा लेंगे और सब कुछ ठीक होने पर इसे पुनहा इसके स्थान पर रख देंगे जो मंदिर हम आज देख रहे हैं इसका निर्मान देवी अहिल्या बाई होलकर ने कराया था और ये हैं काशी विश्वनाद जी के आरती के दर्शेव त्रियंबकेश्वर जोतिरलिंग नासिक महराश्ट्र में नासिक के पास त्रियंबकेश्वर जोतिरलिंग है ये जोतिरलिंग ध्रमगिरी परवत के पास है और ध्रमगिरी परवत से गोदावरी नदी उत्पन होती है माना जाता है कि कौटम रिशी और गोदावरी नदी के आगरह करने पर भगवान शिव ने यहां पर जोतिरलिंग का रूप लिया केदारनाच जोतिरलिंग उत्राखंड उत्राखंड में रुद्र प्रयाक जिले में केदारनाच जोतिरलिंग है कौरी कुंट से आगे जाकरके मंदाकनी नदी के तट पर बाबा केदारनाच विराजमान है इस मंदिर का निर्मान पांडवों ने करवाया था महाभारत के युद के पश्चात पांडव अपने भाईयों की हत्या के पाप से मुक्त होना चाहते थे इसलिए वो भगवान शंकर के दर्शन चाहते थे पर भगवान शिव उनसे रुष्ट थे इसलिए उन्हें दर्शन नहीं देना चाह रहे थे और इसलिए भगवान शिव पैल का रूप भारण करके केदारनाथ पहुँच गए लेकिन पांडव उनका पीछा करते करते केदारनाथ भी आ गए तब भगवान शिव धर्ती में समाने लगे लेकिन भीम ने पैल की पीट पकड़ ली थी तबी यहाँ पर केदारनाथ शिव लेंग पैल के पीट की रूप में है भगवान शिव ने पांडवों को दर्शन दिये और उन्हें पाप से मुक्त किया पांडवों ने यहाँ पर फिर केदारनाथ मंदिर का निर्मान करवाया ये मंदिर काफी पुराना है और माना जाता है कि करीब 400 साल तर ये मंदिर सबर्फ के अंदर दबा हुआ था महाराष्टरा में औरंगाबाद के पास एलोरा केवस है और इन्ही एलोरा केवस के पास में हैं घृष्णेश्वर जोतिरलंग इस जोतिरलिंग की मानेता ये है कि यहाँ पर घुश्मा नाम की एक शिफ भक्त थी उसके पुत्र को उसकी ही बहन ने छल से मारा था अपनी भक्त पर इस तरह के अन्याय को देख भगवान शेव यहाँ पर प्रकट हुए और घुश्मा को दर्शन दिये और इसके बाद भगवान शेव यहाँ पर जोतिरलिंग के रूप में स्थापित हो गए तो ये हैं हमारे बारा जोतिरलिंग सौराश्ट्र सोमनाथम चश्रीशले मलिकार जुनम उजैनिया महाकालम ओमकारम अमलेश्वरम और ये हैं कुछ वीडियो जो यहां की आरतियों की है टाल्स कारा जोतिर जोतिरलिंग पाल्स काल जोतिरलिंग जीफ वावान शेया जोतिर्दी चाल प्रादियो प्रत्तव प्राख लोगीता डरत फ्रत अंहुंथां साथ प्राख, प्राफ यणिता अंहुंदार नैंत साथ ज containsाओ, प्राई इसा अखिया लिए्धिया कि अंहुंदा है जिएमाख लागी, झाल, झाल, झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, झाल. झाल, झाल, झाल.